साक्षी की नई नई शादी हुई, बहुत सपने थे उसके, जैसे हर लड़की के होते हैं शादी को लेकर, अपने जीवन साथी को लेकर, जीवन की नई शुरुआत को लेकर। पहली बार वह अपने ससुराल आई। साक्षी एक पढ़ी लिखी खूबसूरत आज के ख्यालों वाली लड़की थी। दोनों की जोड़ी ऐसी कि किसी का नज़र न लगे। वो गुड़गांव में एक आईटी कंपनी में ऊंची पोस्ट पर था। साक्षी की सास ससुर भी पहले सरकारी नौकरी में कार्यरत थे, पर अभी रिटायर हो चुके थे। देवर भी बढ़िया सी नौकरी कर रहा था। सब कुछ एकदम अपनी जगह पर सही था। शादी के दिन सारी विधि करते करते और घर आते आते बहुत रात हो चुकी थी। आते ही आते ही साक्षी की सास ने एक छोटी सी घर में पूजा विधि कर ली। साक्षी की बहन राधा ने सास को समझाने की बहुत कोशिश की कि सब बहुत थक गए हैं और बाकी की विधि दूसरे दिन कर लेंगे, पर वह सुनने के लिए तैयार ही नहीं थी। दूसरे दिन घर की बाकी रस्में निभाई गईं। दो तीन दिन बाद साक्षी में रसोई की पूजा करवाई गई और उसने पहली रसोई में हलवा बनाया जो सबको बहुत पसंद आया। ससुर जी ने अपनी बहू को शगुन के तौर पर ग्यारह सौ रुपये दिए और खूब आशीर्वाद देकर कहा कि ऐसे ही घर की अन्नपूर्णा बनना। सास ने साक्षी को कमरे में बुलाया और कहा कि परसों मैंने तुम दोनों के वैवाहिक जीवन, सुख शांति, नवग्रह शांति के लिए पूजा रखी है। सुबह अंधेरे ही उठ जाना, बालों के अच्छे से धो लेना, नई कोरी साड़ी पहन लेना। साक्षी सब कुछ बड़े ही गौर से सुन रही थी। अचानक सास ने पूछा, अच्छा तुम्हारी तारीख कब की है मासिक धर्म की? कहीं ऐसा ना हो कि मैं इतनी तैयारी करूं और तुम सब पानी फेर दो। साक्षी को ये सब सुनकर थोड़ा अजीब लगा, पर ज़्यादा ध्यान ही नहीं दिया। वह बोली, नहीं माँ जी, अभी पाँच छः दिन है तारीख को, कोई गड़बड़ नहीं होगी। हाँ, पर शादी की दौड़ भाग में कुछ कह नहीं सकती। सास बोली, तो एक काम कर ले, गोलियां खा लेना ताकि पूजा में कोई विघ्न न आए। साक्षी सर हिलाकर अपने कमरे में चली गई। पूजा विधि सब ठीक से हो गई। सभी रिश्तेदार अपने अपने घर लौट गए। सुमित की भी छुट्टियां खत्म होने वाली थी। वह कमरे में आई और सुमित ने जोर से साक्षी को अपनी तरफ खींचकर अपनी बाहों में ले लिया। वह उसके करीब आने की कोशिश कर रहा था। उतने में साक्षी बोली, सुमित मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। पर सुमित कहाँ सुनने को तैयार। साक्षी ने कहा, सुमित प्लीज़, ज़रूरी है।
आज माँ जी। इतना सुनते ही सुमित साक्षी की तरफ देखकर बोला, क्या हुआ, कुछ कहा माँ ने क्या? साक्षी बोली, माँ जी ने कहा है कि अभी घर में मंगलमय वातावरण है, इसलिए अभी ऐसा कुछ भी मत करना। चाहो तो मैं तुम्हें बाद में खुद टिकट निकाल कर दूंगी, तब खूब घूम लेना मन भर के। सुमित, तुम्हें नहीं लगता ये सब थोड़ा अजीब है? उतने पर सुमित ने कहा, साक्षी, माँ थोड़े से पुराने विचारों की है। वह बाहर से जितनी कड़क स्वभाव की दिखाई पड़ती है, अंदर से उतनी नरम है। तुम कभी भी उन्हें किसी चीज़ के लिए मना मत करना, क्योंकि यही छोटी छोटी चीज़ें दिल में घर कर जाती है और आगे कितना कुछ भी कर लो फिर दिमाग से जाती नहीं। मैंने माँ को कभी किसी बात के लिए मना नहीं किया, और ये सिर्फ चार पाँच महीने की ही तो बात है। एक बार फ्लैट का बचा हुआ काम पूरा हो गया फिर तुम मेरे साथ ही रहोगी, फिर तुम्हें जैसा रहना है वैसे रहना, फिर मेरी तरफ से कोई बंधन नहीं रहेगा। उसे सुमित की सारी बातें समझ आ गई और उसकी मम्मी ने भी यही समझाया था कि शुरुआत के कुछ दिन ससुराल वाले बोले वैसे ही करना चाहिए, तुम्हारी इच्छा हो या ना हो। अगर तुम्हें सभी के दिलों में अपनी जगह बनानी है तो वह जैसा बोले वैसा करना। पाँच छः दिन बाद सुमित चला गया। सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा था। तभी साक्षी को मासिक धर्म पीरियड्स आ जाते हैं। अब तो उसकी सास उससे बात करना तो दूर, उसकी तरफ देखने को तक को तैयार नहीं थी। स्टोर रूम में उसे रहने के लिए कहा और वहीं उसका खाना पीना सब कुछ भी। जैसे तैसे साक्षी ने चार पाँच दिन निकाले और आगे से पीरियड्स आने पर मम्मी के यहाँ जाना ठीक होगा, ये साक्षी ने कहा। तो सासू माँ बोली कि हाँ सही भी है, घर भी अपवित्र नहीं होगा और मुझे बार बार छुआछूत के कारण साफ सफाई भी नहीं करनी पड़ेगी। लोग कहते हैं ये सब भगवान को चलता नहीं, फिर फूल कैसे चल जाते हैं भगवान को? फूल आने के बाद ही तो एक पेड़ को फल आते हैं। वैसा ही एक स्त्री का शरीर होता है। गर्भ धारण करने के लिए मासिक धर्म जरूरी है, इसके बिना तो इंसान का जन्म ही नहीं हो सकता। जाने दो, क्यों मैं इतना सोच रही हूँ, मुझे कहाँ यहाँ रहना है, चार पाँच महीने ही तो निकालने हैं। ऐसा कहकर उसने खुद को समझाया। थोड़े दिनों बाद कभी तीज त्योहार तो कोई पूजा, कभी कुछ कभी कुछ, ऐसा कहकर साक्षी को गोलियां लेने के लिए कहा जाता और घर में लड़ाई ना हो इसीलिए वह लेती रही।
उसका वजन बढ़ने लगा था, समझ नहीं आ रहा था ऐसा क्यों। खाना भी लिमिट में था, एक्सरसाइज भी समय पर करती थी, चिड़चिड़ी बहुत हो गई थी और शारीरिक और मानसिक तनाव वह अलग। पर सुमित के पास जाकर सब ठीक हो जाएगा ऐसा सोचकर खुश हो जाती थी। कहते कहते साल भर निकल गया। अब कहीं जाकर वह सुमित के साथ रहने लगी अपने फ्लैट में। सब कुछ बढ़िया चल रहा था, एकदम मन जैसा। कभी कभी सास का फोन आ जाता कि अभी ये पूजा है और वैसी कोई बात हो तो गोलियां ले लेना। सुमित तो मना कर नहीं सकता और वह खुद को समझाती कि बस एक बार कहीं नौकरी लग जाए तो ये कहकर मना कर दूंगी कि छुट्टी नहीं मिल पाई और बार बार गोलियां भी लेनी नहीं पड़ेगी। ऐसे ही छुट्टियों में दोनों घर आए। सभी नाते रिश्तेदार भी आए हुए थे। तभी सुमित की बुआ जी बोली, बहू हमें पता है तुम दोनों नए ख्यालात के हो, पर शादी के तीन साल हो गए, कुछ सोचा है बच्चों के बारे में या अभी और समय चाहिए? भाभी तो भगवान के हाथ धोकर पीछे पड़ी रहती हैं, पर कोई खुशखबरी मिलेगी ऐसा लग तो नहीं रहा। और सभी उनकी तरफ देखकर हंसने लगे और साक्षी को ये बात तीर की तरह चुभी। उसने कमरे में आकर सुमित से कहना शुरू ही किया था कि सुमित बोला, तुम चिंता क्यों करती हो, अभी हमारी उम्र थोड़ी ना निकल गई, घर जाकर किसी अच्छे से डॉक्टर को दिखाकर इलाज करा लेंगे। दो दिन बाद वे एक अच्छे गायनिक के पास गए। डॉक्टर ने बैठने के लिए कहा। उन्होंने डॉक्टर को सारी बातें विस्तार से बताई। इतने में डॉक्टर ने कहा कि पहले मुझे साक्षी तुम ये बताओ कि क्या तुम्हें हर महीने पीरियड्स आने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती? साक्षी ने बताया कि उसे ज़रूरत पड़ने पर पीरियड आगे होने के लिए गोलियां लेनी पड़ती है। डॉक्टर गुस्से में बोली, क्या फ़ायदा तुम्हारा पढ़ा लिखा होने का? आजकल की लड़कियां अगर सिर दर्द की भी गोलियां लेती हैं तो पहले उसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में पता करती हैं, और तुमने तो साक्षी, मैं तुमसे क्या कहूँ अब, तुम्हें थोड़ी भी कल्पना है कि गोलियां लेकर इनका तुम्हारे शरीर पर कितना बुरा असर होता है? तुम्हारी फेलोपियन ट्यूब में ब्लॉकेज आ गए हैं इन गोलियों के कारण, और तो और शरीर में होने वाले हार्मोन बदलने के कारण तुम्हारे ओवरीज डैमेज हो गई है, दोनों गर्भाशय में गांठ बन गई हैं, तुम्हारे माँ बनने के चांसेस कम से कम नब्बे परसेंट तक कम हो गए हैं। फिर भी मैं कोशिश करूँगी, पहले गोलियां देकर देखती हूँ।
अगर गांठें गल जाएं तो, वरना तुम्हारा गर्भाशय निकालना पड़ेगा, क्योंकि इन्फेक्शन भी फैल सकता है। ये बातें सुनकर साक्षी के हाथ पैर ठंडे पड़ गए थे। सुमित का भी यही हाल था। उन्होंने सोचा भी नहीं होगा कि इसका परिणाम इतना भयानक होगा। वह गुस्से में उठी और डॉक्टर से बोली, मुझे पता है मुझे ये नहीं कहना चाहिए, लेकिन आप बताओ मुझे ऑपरेशन के लिए कब कर आना है? डॉक्टर बोली, आप ये क्या कह रही हो मिसेस साक्षी? और नहीं तो क्या, ना गर्भाशय रहेगा, ना पीरियड आएंगे और ना मेरे कारण किसी का घर अपवित्र होगा। सही कहा ना मैंने सुमित? और वह वहां से चली गई। सुमित की राह ना देखते हुए सुमित के पास इसका कोई जवाब नहीं था। आज हम 21वीं सदी में जी रहे हैं। छुआछूत, अपवित्रता, ये सब बातें पहले हुआ करती थी और औरतों को अलग बैठना, उसके पीछे भी अनेक कारण थे। पर सिर्फ घर अपवित्र हो जाएगा या पूजा विधि रह जाएगी, इसके लिए पीरियड ना आने के लिए गोलियां लेना, ये अपने शरीर पर एक प्रकार से अत्याचार ही है। और गोलियों का दुष्परिणाम भी बहुत भयावह है। जो गलती साक्षी ने की वह आप ना करें, बस यही गुजारिश है और यही कहानी के माध्यम से मैं आप तक पहुंचाना चाहती थी।
आशा करती हूँ कि ये कहानी आपको अच्छी लगी होगी। इस कहानी में आपकी क्या राय है हमें comment करें और नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.